नमस्कार दोस्तों, जो डिस्पोजेबल वाले सैनिटरी नैपकिन हैं ये प्लास्टिक है, ये तो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, ये तो प्रदूषित करेगा, ये तो ज़मीन के अंदर डालने पे भी नहीं गलेगा, 200 से 2000 साल तक ज़मीन में पड़ा हुआ प्रदूषित करेगा। हम अगर लैंडफिल में भी डाल देते हैं तो उसका आ, ये तो कोई आ, सटीक उपाय नहीं है। तो ये जो हम सैनिटरी नैपकिन या टैम्पन फेंक रहे थे, इसको किस तरह से डिस्पोज ऑफ करना है, किस तरह से इसको waste management करनी है। पहली बात, अगर आप शहर में हैं तो आप जो नैपकिन मिलता है वो अपनी पैकिंग में मिलता है, आप उस प्लास्टिक में रोल करके इसको अपने डस्टबिन में डाल सकते हैं या कपड़े के अंदर लपेट के आप डस्टबिन में डाल सकते हैं। कृपया लैट्रिन टॉयलेट में न डाल के फ्लश न करें, न डालें और न फ्लश करें। उससे वो पूरी सीवेज पाइप जो है वो चोक हो जाएगी और जो खून है वो खून भी कीटाणु के ज़रिए प्रदूषण करेगा। कई लोग जो इस्तेमाल किए हुए कपड़े होते हैं या सैनिटरी नैपकिन्स या टैम्पन्स होते हैं उनको जला देते हैं। ये बिल्कुल सही बात नहीं है क्योंकि इससे हम प्रदूषण कर रहे हैं। भारत सरकार के द्वारा इंसिनरेटर्स दूर दूर तक पहुंचाए गए हैं और जो भारत सरकार के खासे स्कूल हैं उसमें जो लड़कियों के लिए शौचालय बनाए हुए हैं उसके अंदर एक छोटा सा खोखा बनाया गया है और उस खोखे को इंसिनरेटर कहते हैं। कहने का मतलब है ये एक किस्म की आग की भट्टी है। जब हम अपना सैनिटरी नैपकिन फेंकना चाहते हैं तो न तो आप लैट्रिन में फेंकें ना ही आप डस्टबिन में फेंकें। अगर उस स्कूल में इंसिनरेटर है उस इंसिनरेटर के अंदर डाल दें। जब वो इंसिनरेटर भर जाता है तो एक बार उसको चलाया जाता है और उसके अंदर जितना होता है वो भस्म होके राख हो जाता है। ये उसी तरह से है जैसे कि हम शवों को इलेक्ट्रिक क्रिमेटोरियम में डाल के भस्म कर देते हैं। आज पीले रंग की एक गाड़ी है जो खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में भारत सरकार की तरफ से भेजी जाती है, जिसके अंदर menstrual waste यानी कि ये सब कपड़े और ये जो डिस्पोजेबल सैनिटरी नैपकिन है उनको घर घर से इकट्ठा किया जाता है और बाद में इंसिनरेटर में जला दिया जाता है। अगर आप शहर में हैं और आपको इनको डिस्पोज ऑफ करना है और आपने कागज़ में या उसके प्लास्टिक में लपेटा है तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये गलेगा नहीं, तो ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है। बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल एक हरे रंग का और एक नीले रंग का डस्टबिन होता है। नीले रंग के अंदर आप इसे फेंकेंगे। यदि तीन किस्म के तीन रंग के डस्टबिन हैं तो लाल रंग का भी है, तो लाल रंग का मतलब है जो कि खून से सना हुआ है, तो आप उसको लाल रंग में फेंकेंगे ताकि किसी और को इन्फेक्शन ना हो। menstrual hygiene के इस विषय पर जो मैंने आप सबको जानकारी दी उसका मूलतः उद्देश्य ये है कि हम मेंस्ट्रुएशन को एक नॉर्मल प्रक्रिया माने, उसको सहज तरीके से अपने जीवन में अपनाएं, अपने लड़कियों, बच्चियों, महिलाओं को इसके बारे में अवगत करें और जो धारणाएं गलत हैं उनसे दूर रहें। Menstrual absorbent pad, sanitary napkin ही सबसे बेहतर तरीका है फिलहाल। और जिस तरह हम लड़के लड़की को एक बराबर मानना चाहते हैं, एक समान देखना चाहते हैं, तो मेंस्ट्रुएशन को उस नज़रिए से न देखें। अपनी सोच में पवित्रता और स्वच्छता भी लाएं। इसी के साथ बहुत बहुत नमस्कार। यदि आपको मेरा ये शो पसंद आया और इसी तरह के अनेक विषयों पर भी मैंने कई बार चर्चा करी है, इस ही चैनल पे ये सारे शोज अवेलेबल हैं। थम्स अप, लाइक दें और यदि इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करें, बटन दबाएं और कमेंट बॉक्स में अपने विचार, फीडबैक इस शो के बारे में दें।